इस वीडियो में हम History की merit list देखेंगे कि लास्ट ईयर कितना रहा था, उस हिसाब से इस ईयर कितना रह सकता है, क्योंकि पिछले ईयर पिछले टाइम भी जूट का एंट्रेंस नहीं हुआ था। तो देख रहे हैं कि दस हज़ार सात सौ साठ रुपये था एडमिशन फ़ीस और उसके बाद ये एक या दो दिन में सबमिट कर रहे थे, उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए डिपार्टमेंट में जाना पड़ता था। तो हम शुरू करते हैं। ये ओपन merit list सेकंड है, पहली merit list नहीं है, इससे पहले भी एक निकल चुकी है, ये उसके बाद वाली है, दूसरी लिस्ट है ओपन में। तो दूसरी लिस्ट में 83.27 तक पहुंचा था ओवरऑल, जिनकी ग्रेजुएशन की परसेंटेज थी वहाँ तक था 83.27, 81.73, 78.6229 ये वाले थे ये दूसरी में। उसके बाद रिज़र्व वाली जो है, रिज़र्व की कैटेगरी में जो पहली merit list थी ये वो उनकी परसेंटेज है, जो कि एससी की 71.81 तक पहुंची थी, 70.33 तक पहुंची थी। तो ये एससी में थी कैटेगरी लिस्ट वाली। उसके बाद यहाँ से नीचे बाकी merit list है कैटेगरी में, ये कैटेगरी की पहली है, कैटेगरी बाद में निकलती है, पहले ओपन merit list निकलती है, दो या तीन जितने भी सीट के हिसाब से देखते हैं वो पहले ओपन में निकालते हैं लिस्ट है merit list, उसके बाद कैटेगरीज में भी निकलती है और अगर बचती हैं तो ओपन में फिर से निकालती हैं। आरबीए की यहाँ पे दिखाई गई है, एलसी की, आरबीए की waiting list seven one seventy one point eight five थी, तो ये वो वाला। उसके बाद ये कहाँ तक पहुँचा होगा, ये self finance की लिस्ट है, self finance category list number three तीसरी है, ये self finance की भी तीसरी लिस्ट है, 68 तक पहुँची है। इस हिसाब से आइडिया लगाया जा सकता है कि कहाँ तक जा सकता है इस हिसाब, इस साल merit list बिना जूट के एंट्रेंस के। ये पिछले ईयर की है, पिछले ईयर में इस तरीके से रहा था merit list का, इस अराउंड इतने परसेंट रहा था, तो इस साल भी इतना ही होगा, समथिंग अराउंड, इससे ज़्यादा ही होगा, कम नहीं। तो यही सब था merit list का एक आइडिया था, इससे मिलता है आपको कि इस बार कितना रहेगा merit list History का।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.